Hello and welcome everyone to Magnet Brains. My name is Sanidhya और मैं हूं आपका economics faculty once again with the another topic of this chapter लेकर आ चुके हैं आपके लिए, जो हम लोग अभी तक बात कर रहे थे इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बारे में। हमने सारी वीडियोस के अंदर देखा कि इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट हमारी इंडियन इकोनॉमी की दशा को बताता है कि किस तरह से हम लोग जो है स्ट्रगल कर रहे थे और हमारे डिसीजंस क्या थे, कैसे हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, कौन सी ऐसी पॉलिसीज थी जो हमें यूज करी जा रही थी एक्सप्लॉइट करने के लिए और कैसे हमारा फायदा उठाया जा रहा था, वो सब चीजों को हम लोग यहाँ पे समझते हैं। मैंने आपको बहुत सारी चीजों का इंफॉर्मेशन दिया and let's come to the last part of this video, explanation point, जहां पे हम Indian economy on the eve of independence की बात करते हैं। चलिए गाइस देखते हैं policies of British rulers, state of Indian economy. क्या पॉलिसीज हमें ब्रिटिश रूलर्स जो है वो लेकर आते थे और कैसे उन्होंने हमारी Indian Economy को सफर करा है, इन सब चीजों को भी जरा समझेंगे। कैसे हमारी Indian Economy सफर हुई है, कैसे ब्रिटिश रूल जो आया है उनने कैसे पॉलिसीज को इंप्लीमेंट किया है जिससे कि हमारा कुछ नुकसान भी हुआ होगा ऑब्वियसली। तो जरा देखते हैं कैसे एक्सप्लॉइट हुए, क्या हमारी दिक्कतें थी, और ऐसी और सारी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए आप Magnet Brains चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, जहां पे सारी की सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी के जी वन से लेके ट्वेल्थ तक की। तो सारी की सारी वीडियोस देखने के लिए Magnet Brains चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस। सी यू। और बाकी देखते हैं इस टॉपिक में क्या करने वाले। भले आप यूपी बोर्ड से हो, एमपी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से हो, डजंट मैटर, सारे बोर्ड्स की वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल हैं। आप किसी भी प्रकार की के जी वन से लेकर ट्वेल्थ तक की इंडिया के बेस्ट टीचर्स से पढ़ सकते हैं और मेरी सारी वीडियोस भी आपको इसी चैनल पे मिलेंगी, इसकी वेबसाइट और इसके यूट्यूब चैनल पे भी। और आपको नोट्स चाहिए, E-Notes, ई बुक्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक को प्रेस करके भी E-Notes, ई बुक्स अवेल कर सकते हैं। चलिए गाइस जरा चलते हैं हमारे इस टॉपिक के अंदर। Let's see कैसी पॉलिसीज ब्रिटिशर्स ने बनाई हमें एक्सप्लॉइट करने के लिए और क्या स्टेट था Indian Economy का, उसको भी जरा समझते हैं। चलिए गाइस let's see. सबसे पहले आते हैं British ruler. British ruler grossly neglected, British ruler ने ग्रॉसली निग्लेक्ट किया इरिगेशन फैसिलिटी को। किसको निग्लेक्ट किया? इरिगेशन फैसिलिटी को and technology upgrade in India's agriculture. <clears throat> British ruler, British ruler ने हमारी इरिगेशन फैसिलिटीज, इरिगेशन फैसिलिटीज को टोटली निग्लेक्ट किया, ध्यान नहीं दिया हमारी किसानी पे, हमारे एग्रीकल्चर पे, और ना ही उसको किसी भी तरह से प्रमोट करने के लिए या टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन करने में कोई मदद करी। मतलब कोई भी टेक्नोलॉजी का हमारे ऊपर कोई भी अपग्रेडेशन नहीं था। किसान जो है किसानी करते जा रहा है, भैंसों से गायों से हल चला रहा है और वो सब पुराने मेथड्स यूज कर रहा है, जिससे कि नुकसान होने के चांसेस ज्यादा होते हैं किसी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के अंदर। मतलब बेसिकली if you से कि एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में if you gonna just use the primitive methods, old old तरीकों के ऊपर जाएंगे तो आपको एक चीज रियलाइज होगी कि ओल्ड तरीकों में बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी थे, काफी सारी फसलें खराब हो जाती थी, पुराने मेथड्स थे, चीजें बदल रही थी, आपको भी चीजों को साथ बदलना था। बाद में आपके ऐसे सीड्स आए जिन्होंने प्रोडक्शन को काफी बढ़ाया, और आपके देश में वैसे प्रोडक्शन कम हो रहा था तो उसमें टेक्नोलॉजी आपका वैसे अपग्रेडेशन नहीं होगा तो और कम होएगा, और अगर प्रोडक्शन कम होगा तो इंसानों के लिए चीजें बनेंगी कैसे, हाँ या ना। फिर आया Britishers ruler forced farmers, farmer को फोर्स किया उन्होंने कि कैश क्रॉप्स बनाइए और फूड क्रॉप्स को ना बनाइए। मतलब किसके ऊपर ज्यादा ध्यान दीजिए, क्रैश, कैश क्रॉप्स के ऊपर ज्यादा ध्यान दीजिए। मतलब आप चाह रहे हो कि आपसे कैश क्रॉप ज्यादा बनवाया जाए रादर देन कैसी crops, food crops. Food crops और कैश क्रॉप्स में सर फर्क क्या है? फूड क्रॉप्स मतलब अनाज, अनाज जैसी चीजें, कैश क्रॉप्स मतलब जूट सिल्क जैसी चीजें जो कि कॉटन या ऐसी चीजें जो कि आपको पैसा ला कर दे ज्यादा, है ना। अब बेटा कॉटन को खा नहीं सकते, जूट सिल्क को खा नहीं सकते, खाना तो अनाज ही पड़ेगा ना। और इस चक्कर में हमारे पास खाने की कमी पड़ गई, और खाने की कमी पड़ने की वजह से हमारे पास फेमाइन आ गया, जो कि बहुत बड़ा रीजन था आ, हमारे डिक्रीजिंग पॉपुलेशन के अंदर 1921 से पहले। That raw material could be supplied to British industry at cheap rate. ये रॉ मटेरियल काफी सस्ते में मिल सके किसको, ये सस्ता रॉ मटेरियल, कैश क्रॉप्स बेटा बहुत सस्ते में मिल सके किसको, है ना। ये रॉ मटेरियल किसको मिल सके, ब्रिटिशर्स को मिल सके, जिससे कि वो फिनिश गुड बना के फिर इंडियंस को बेच सके। आपको मैंने वो विशियस साइकिल बताया था कि इंडियन से ही रॉ मटेरियल खरीदो बहुत सस्ते में, लगान लगाओ और बहुत सारी चीजें करो, टैक्स वैक्स लगाओ उनके ऊपर, और उसी प्रोडक्ट से, उसी रॉ मटेरियल से एक नया प्रोडक्ट बनाओ, फिनिश्ड गुड बनाओ, और फिनिश्ड गुड को बहुत महंगे दामों पे इंडिया में बेचो। मतलब हर तरीके से लूट मचा रखी थी आपने। डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी आई। डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी का मतलब है बेटा कि आपका जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो जरिया है, कितनी चीजें इंपोर्ट हो रही हैं, कितनी चीजें एक्सपोर्ट हो रही हैं, आपको मालूम ही है। हमारे हैंडीक्राफ्ट बिजनेस को, हैंडीक्राफ्ट बिजनेस को सफर करने के लिए, हैंडीक्राफ्ट बिजनेस को सफर करवाने के लिए आपने क्या किया बेटा, आपने हमारे यहां से ही रॉ मटेरियल्स बहुत सस्ते दामों से लिए। ब्रिटिशर्स ने रॉ मटेरियल्स को बहुत सस्ते दामों पे यूज किया, मतलब खरीदा, रॉ मटेरियल्स को बनाया फिनिश्ड गुड में, फिनिश्ड गुड में, और उन्हें मशीनों से बनाकर इतने सस्ते दामों पे बेचा कि उसको कंपेयर करवाया गया, मतलब कंपटीशन हुआ कि हैंडीक्राफ्ट बेटा हाथ से बनी हुई चीजें मेहनत ज्यादा लगती है तो थोड़ी सी प्राइस थोड़ी सी ऊपर साइड पे होती है, लेकिन मशीन से बना हुआ कोई प्रोडक्ट हो, मशीन से बना हुआ कोई प्रोडक्ट है तो उसकी प्राइस जो है कंपैरेटिवली काफी कम हो जाती है। और मशीन से बनी हुई चीज की ना एक्यूरेसी थोड़ी ज्यादा होती है, हाथ से बनाई चीज थोड़ी सी ना हो सकता है कभी ऊपर नीचे हो जाए, लेकिन अगर कोई पेंटिंग बनाओगे तो हो सकता है कोई पेंटिंग अच्छी हो, कोई पेंटिंग खराब हो। प्रिंट करने में क्या होता है, एग्जैक्ट एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट आ जाता है, जेरोक्स आ जाता है, हाँ या ना। तो मशीनों वाली चीजों को प्रेफरेंस सस्ते में अच्छी चीज मिल रही थी तो लोगों ने उसको प्रेफर करना चालू किया। तो हमें हर चीज में एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, हर जगह से एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। उल्टा अगर हम चाहें कि हमारे देश में नहीं बिक रही है बाहर बेच दें किसी को, पहली बात तो हर किसी को दे नहीं सकते आप, दो तीन देशों को ही आप बेच सकते हो, जैसे कि ब्रिटेन हो गया, इराक हो गया, है ना, श्रीलंका हो गया, ऐसे कुछ देशों के अंदर ही आप एक्सपोर्ट बिजनेस कर सकते हो, मेजर 50% से भी ज्यादा। उल्टा यहां पे हिसाब किताब भी अलग चल रहा है, एक्सपोर्ट पे ड्यूटी है, एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने अगर मुझे देश के बाहर प्रोडक्ट को भेजना है तो, और इंपोर्ट करना है तो फ्री है, मतलब बाहर से सामान बुलवाना है तो फ्री है, और बाहर बेचना है तो उस पर एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि मेरे को बाहर से कोई सामान, मतलब जैसे अपन किसी भी कंपनी जोमैटो वोमैटो से अगर कोई भी हम सामान बुलवाते हैं तो क्या होता है, उसमें डिलीवरी चार्ज देना पड़ता है। वो बोल रहे हैं कि डिलीवरी चार्ज आपका फ्री है, लेकिन जब आप रिटर्न करवाओगे कोई प्रोडक्ट या आप जो है कोई प्रोडक्ट बेचोगे तो आपको डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा। मतलब ये क्या हो गया कि मैं एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट तो उल्टा फ्री होना चाहिए ना, कि आपको देश के अंदर पैसा आएगा, और इंपोर्ट तो चार्जेबल होना चाहिए जिससे कि देश के डोमेस्टिक बिजनेस को हम बचा सकें। पर ब्रिटिशर्स को वो करना ही नहीं था ना, ब्रिटिशर्स को तो अपना फायदा करवाना था, इसीलिए अपने प्रोडक्ट्स को फ्री में देश के अंदर पहुंचाया जाए, भारत के अंदर पहुंचाया जाए, और बाहर से कोई बाहर प्रोडक्ट जाए तो वो उस पर एक्साइज ड्यूटी लगा दो या फिर उस पर टैरिफ ऐसा लगा दो कि वो महंगा हो जाए, और महंगा प्रोडक्ट कौन खरीदना चाहता है। एक सस्ता प्रोडक्ट, सेम प्रोडक्ट आपको मिले और एक महंगा प्रोडक्ट आपको मिले तो आप ऑब्वियस सी बात है सस्ता वाला खरीदोगे यार, है ना, इंसान तो सस्ता ही खरीदना चाहता है। तो बेटा ये टैरिफ पॉलिसी जो डिस्क्रिमिनेटरी थी, डिस्क्रिमिनेटरी मतलब जो भेदभाव था, वो भेदभाव देखा गया इस पॉलिसी के थ्रू। फिर देखा गया कि भैया सिंपल सी बात है, इन्फेंट जो इंडस्ट्री थी, जो छोटी मोटी इंडस्ट्रीज थी, उन पर कोई ध्यान नहीं दे गया, दिया गया लंबे समय तक, और जिससे कि हमें नुकसान देखने को मिला। लंबे समय तक इस पे कोई ध्यान नहीं दिया गया, और लंबे समय तक जब तक कोई ध्यान नहीं दिया गया तो ऑब्वियस सी बात है आप बिजनेस कब तक चला लोगे अगर आपके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा तो, है ना। तो इस चीज के ऊपर भी काफी ज्यादा फोकस किया गया। आइएगा हैवी इंपोर्ट ड्यूटीज, क्या बोला, इंपोर्ट ड्यूटी बहुत ज्यादा हैवी देनी पड़ रही है आपको, बहुत ज्यादा पैसा देना पड़, heavy import duty were imposed on Indian cotton textile. Cotton textile के लिए बहुत ज्यादा महंगी इंपोर्ट ड्यूटी देनी पड़ रही है। Financial banking institutions were not promoted. Financial banking institution जो है वो बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करे गए कि कोई फाइनेंस का कोई मार्केट बने आपके यहाँ पे या कोई बैंकिंग इंस्टीट्यूशन पैदा हो, कोई, कोई उस पर कोई सपोर्ट नहीं, कोई कुछ नहीं, उल्टा आपको रिस्ट्रिक्ट करने लग गए, है ना, कोई प्रमोशन नहीं, तो बनेगा कैसे, फाइनेंशियल सेक्टर कैसे बनेगा।
British capital was invested mainly in those industries which could serve Britain interest. पैसा सिर्फ उस पे लग रहा था जिससे ब्रिटिशर्स को फायदा हो, rather than India's interest. India के इंटरेस्ट को सर्व करने की बजाय आप ब्रिटेन के इंटरेस्ट को सर्व कर रहे हो। Hence foreign capital investment in India, Indian during colonial period gave, क्या बोल रहे हो? Hence foreign capital, foreign capital investment दिया गया in Indian, Indian during colonial period gave birth to distorted economic growth pattern. जिस वजह से क्या हुआ बेटा, फॉरेन कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो हुआ हमारा Indian during colonial period, colonial period के अंदर gave birth to distorted economic growth, काफी डिसॉर्टेड इकोनॉमिक ग्रोथ को उनने जन्म दिया, मतलब काफी बुरी तरह से हमारी ग्रोथ हो रही थी इकोनॉमी की। ठीक है बेटा, इसके कुछ मैं आपको पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी बताना चाहता हूं कि पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन आपके क्या है ब्रिटिश रूल के अंदर, क्या क्या किया गया। सबसे पहले self sufficiency in food grains. पहले क्या था, फूड ग्रेन्स बेटा आपके जितने भी अनाज वगैरह थे उसकी सेल्फ सफिशिएंसी बनाई गई थी, है ना, कि आप सब लोगों के अंदर जो है, आ, आपके पास सबके पास खाने की चीजें हो, कोई भी दिक्कत ना हो, कोई परेशानी ना हो, ऐसी चीजों का पहले ध्यान दिया गया था। फिर better means of transport, better railway वेलवे रेलवे ट्रांसपोर्ट, एयरवेज वगैरह बनाकर आपने ट्रांसपोर्ट को पहले बेहतर किया, रोड्स बनाई, रेलवे सिस्टम बनाया, जिससे कि सामान को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया जाए जा सके बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी प्रॉब्लम के। चेक ऑन फेमाइन, बेटा अगर आपके पास अनाज नहीं है, check on famine, if you don't have the अनाज, if you don't have the food grains, तो उसके ऊपर ध्यान दिया गया, क्योंकि तभी तो जाके हमारे पास फूड ग्रेन्स का प्रोटेक्शन हुआ, हाँ या ना। तो आपने बोला कि भैया ऐसा ना हो कि आपके पास खाने के लिए कुछ ना बचे, तो इसके ऊपर ध्यान दिया गया। फिर shift to monetary, monetary economy, monetary economy की तरफ शिफ्ट होने की बात करने लगे। क्या मॉनेटरी इकोनॉमी की तरफ शिफ्ट होने की बात करें, पैसों के इंट्रोडक्शन की बात करने लगे। आप पैसों के इंट्रोडक्शन से आप जो है इकोनॉमी को चलाने की बात करने लग गए, और ये सारी चीजों का आपने इंपैक्ट देखा। और इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप, आपके मतलब ब्रिटिशर्स से पहले ऐसा कोई सेटअप नहीं था हमारा। होता है ना, पहली नींव कोई रख दे उसके बाद ताजमहल हम बना देंगे, वो वाली बात थी। पर पहली नींव रखना ही तो सबसे मुश्किल होता है ना। ब्रिटिशर्स ने कुछ ना किया हो पर एक नींव तो बना दी थी देश की, कि यार जैसे कानून व्यवस्था जब उनने बनाई, कानून व्यवस्था बनाई, तो कानून व्यवस्था भी आज भी हम लोग काफी सारे ब्रिटिश लॉ के कंपैरिजन में चीजों को फॉलो करते हैं। जैसे कि सेक्शन 14 फ्री कंसेंट के अंदर फ्री कंसेंट मतलब फ्री कंसेंट का मतलब होता है बेटा, फ्री कंसेंट मैंने बता देता हूं, फ्री कंसेंट का मतलब होता है कि अपनी खुद की इच्छा, फ्री कंसेंट। तो जब आप फ्री कंसेंट की बात करते हो तो उसमें सेक्शन 15 आता है। सेक्शन 15 जो बात करता है कोवर्जन की, कोवर्जन, कोवर्जन की बात करता है। ये बेटा एग्जैक्ट, एग्जैक्ट सेम ड्यूरस नाम से है, एग्जैक्ट नेम ड्यूरस नाम से है, ड्यूरस नाम से एग्जैक्ट सेम ब्रिटिश लॉ में है। मतलब दोनों चीजें सेम है, लेकिन ब्रिटिश लॉ के अंदर उसे ड्यूरस कहा जाता है, यहां पे कोवर्जन कहा जाता है। इधर कोवर्जन कहा जाता है और इधर ड्यूरस कहा जाता है, ठीक है। ये चीजें भी हम लोगों ने कहा देखा, ब्रिटिश रूल्स, ब्रिटिशर्स से सीखी, कानून व्यवस्था कैसे चलती है, देश को कैसे चलाया जाता है। कम से कम उनने मतलब हमें एक्सप्लॉइट करने के लिए चलाया देश को, लेकिन चलाया तो हाँ या ना, तो इस चीज को भी देखा जाता है। फिर आता है बेटा कॉलोनियल इकोनॉमी, ऐसी इकोनॉमी, colonial इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, स्टैग्नेंट इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, बैकवर्ड इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, डेप्रिशिएटेड इकोनॉमी की बात कर रहे हैं या एम्प्यूटेटेड इकोनॉमी की बात कर रहे हैं। अब बेटा सबसे इंपॉर्टेंट देखो, कॉलोनियल सेमी फ्यूडल, देखो यहां पे भी सब कुछ है, कॉलोनियल इकोनॉमी क्या है, सेमी फ्यूडल क्या है, ये सब चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। पर इसका अगर आप चाहो तो एक बार स्क्रीनशॉट भी ले लो, इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो, तो मैं आपको बताऊं जरा कि कौन कौन सी चीजों के ऊपर आपको ध्यान देना। चलो जी बेटा जरा देखते हैं colonial इकोनॉमी और semi feudal economy, stagnant economy, backward economy, depleted और डेप्रिशिएटेड इकोनॉमी या एम्प्यूटेटेड इकोनॉमी क्या बताती है। कॉलोनियल इकोनॉमी आपको पता है कि मतलब आपके ऊपर कॉलोनियलिज्म हो रहा है, मतलब आपके ऊपर कोई रूलर है और रूलर आपको रूल कर रहा है, कोई आपके ऊपर रूलर है जो आपको रूल कर रहा है, that is known as a colonial economy. Colonial economy मतलब कोई रूलर है और अपने हिसाब से कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन लगाकर अपने हिसाब से अपनी इंटरेस्ट के लिए अपने इस देश को कंट्रोल कर रहा है, आपके देश को कोई और आकर कंट्रोल कर रहा है, that is known as colonial economy. ठीक है, कॉलोनियल इकोनॉमी जरा देख लो। In India, colonial exploitation is a long history and Britain rule which resulted in a huge drain of wealth. ठीक है, अब जरा इसको और अच्छे से समझाएंगे। सेमी फ्यूडल इकोनॉमी का मतलब है कि भैया जमींदारी सिस्टम जो है, जमींदारी सिस्टम में क्या हुआ था, जमींदार ने अलाउ किया फार्मर्स को कि आओ और हमारी जमीन पर तुम फार्मिंग करो और हमारे लिए प्रोडक्ट्स बनाओ, हमारी जमीन पर आप जो है फार्मिंग करो और हमारे लिए प्रोडक्ट्स बनाओ। ये ऐसा सेमी फ्यूडल इकोनॉमी में बोला गया। फिर स्टैग्नेंट इकोनॉमी, भैया कोई ग्रोथ नहीं दिख रही है, स्टैग्नेंट सी है, काफी कोई ग्रोथ नहीं दिख रहा है, कुछ भी बढ़त नहीं दिख रही है। या फिर बैकवर्ड इकोनॉमी। बैकवर्ड इकोनॉमी मतलब क्या, ऐसी इकोनॉमी जहां पे आप बोल सकते हो कि फॉर एग्जांपल पिछड़ा हुआ है, इकोनॉमी के रेट से देखोगे तो बहुत पिछड़ा हुआ है। जब दूसरे देशों को देख रहे हो कंपैरेटिवली इकोनॉमी में तो काफी ग्रो कर रहे हैं और हम लोग ग्रो ही नहीं कर रहे हैं। तो ऐसा क्या है कि बाकी लोग ग्रो कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं, तो बैकवर्ड इकोनॉमी का एग्जाम्पल देखा गया। डिप्लीटेड और डिप्रिशिएटेड इकोनॉमी, ऐसी इकोनॉमी जो कि भैया जिसकी मतलब इकोनॉमिक कंडीशंस को देखो तो उसकी ओवरऑल वैल्यू में डिक्रीज हो जाना, ठीक है। इकोनॉमिक एस्पेक्ट से देखोगे तो ऐसे एसेट्स की वैल्यू की ओवर ओवरऑल पीरियड में देखोगे तो उसकी वैल्यू में डिक्रीज आ जाना। जैसे कि आप बोल सकते हो जो मशीनरी यूज करी जाती है देश में, उन मशीनरीज की वैल्यू में जो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए होती है उसकी वैल्यू में डिक्रीज आ जाना। एम्प्यूटेड इकोनॉमी, एम्प्यूटेड इकोनॉमी का मतलब होता है एक इकोनॉमी के बहुत सारे टुकड़े कर देना। चलो जी जरा देखते हैं क्या बोलने वाले हैं। कॉलोनियल इकोनॉमी का मतलब है इन इंडिया, इंडिया के अंदर colonial exploitation is a long history. Colonial exploitation, आपको मालूम है कि ब्रिटिशर्स ने हमें कितने लंबे समय तक, मतलब 200 सालों तक हमें जो है इन्होंने क्या किया है, 200 सालों तक इन्होंने हमें जो है आ, बेटा परेशान किया है और हमें रूल किया है। Which resulted in huge drain of wealth, जिसकी वजह से क्या हुआ, काफी ज्यादा हमारी वेल्थ को ड्रेन हुआ, हमारी जो है काफी सारी, हमें सोने की चिड़िया बोला जाता तो हमें बहुत लूट लूट कर लूट लूट कर हमारे कोहिनूर और न जाने ऐसे क्या क्या अच्छी अच्छी चीजें जो हमारी बहुत ही वैल्यूएबल चीजें थी उनको ले जाकर दूसरे देशों में ले जाया गया। हमें पूरी तरीके से हमारे ना ही सिर्फ सोना चांदी और ये सब चीजों को लूटा गया, पर हमारे रिसोर्सेज को भी लूटा गया, जैसे कि आ, हमारे कोई भी ग्रेन्स हो, स्पाइसेस हो, हर एक चीज को मतलब बहुत ज्यादा लूटा गया। हमारे प्रीशियस मेटल्स हो, कुछ भी हो, बहुत अलग अलग तरीके से एक्सप्लॉइट किया गया, हमें हमसे ही लड़वाया गया, ठीक है। Semi feudal economy, semi feudal economy क्या बोलता है कि ब्रिटिशर पीरियड के अंदर दो स्टेप्स देखे गए हमारे किसमें, सेमी फ्यूडल इकोनॉमी में। सबसे पहला आता है introduction of feudal system. Feudal system मतलब क्या? फ्यूडल सिस्टम का मतलब है कि भैया जमींदार को बोला गया कि आप जो है किसी और से काम करवाइए। जैसे कि जमींदार मैं हूं तो मैंने बोला यार मैं तो खेत पे काम करूंगा नहीं और मेरे पास जमीन भी है, तो जमींदार मैं तब कहलाऊंगा जब मेरे पे जमीन होगी, तब वही तो जमींदार होता है। और जमींदार आदमी ने बोला यार मैं तो काम करने वाला नहीं हूं, तो एक काम करो फार्मर्स को बुलाओ, उनको बोलो मेरे फार्म पे काम करेंगे, कुछ भी अनाज वनाज जो भी उनको उगाना है उगाएंगे और मेरे लिए बनाएंगे, मैं उनको बेचूंगा। मतलब मजदूर की तरह, नौकर की तरह काम करने के लिए आप बुलाओगे उनको, ये जमींदारी सिस्टम, ठीक है। Introduction of capitalist system. Capitalist system का मतलब क्या होता है, जहां पे गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होता, सिर्फ प्राइवेट सेक्टर काम कर रहा होता है। गवर्नमेंट मतलब बिजनेस नहीं करता है, प्राइवेट सेक्टर काम कर रहा होता है। जैसे कि आज की डेट में यूएस है, USA is a capitalist economy, ठीक है, कैपिटलिस्ट सिस्टम का इसने पार्ट लिया। फिर आया हमारे पास भैया स्टैग्नेंट इकोनॉमी। स्टैग्नेंट इकोनॉमी है ऐसी इकोनॉमी जिसमें ग्रोथ नहीं दिख रही है आपको। Countries economy as countries growth of aggregate real output during the first half of 20th century was less than 2%. 2% से भी कम थी ट्वेंटिएथ सेंचुरी से पहले। मतलब इंडिया की ग्रोथ के बारे में तो कोई बात ही नहीं कर रहे हो आप। सब कुछ बहुत ही मध्य दम पे चल रहा है, मध्य स्तर पे चल रहा है कि प्रोडक्शन या फिर आपके ग्रोथ के रेस्पेक्ट से बात करूं तो ना के बराबर है, ना के बराबर है। तो ये स्टैग्नेंट इकोनॉमी का एक पार्ट है। बैकवर्ड इकोनॉमी, बैकवर्ड इकोनॉमी बोल रहा है इन इंडिया, Indian Economy के अंदर, Indian Economy के अंदर Indian Economy काफी बैकवर्ड थी। Indian economy was backward and under developed. Indian economy backward थी और अंडर डेवलप्ड थी ड्यू टू मेनी रीजंस, बहुत अलग अलग रीजंस से। Low level of productivity, productivity का लेवल काफी लो होना, traditional methods of agriculture, agriculture का काफी ट्रेडिशनल मेथड होना, क्या आप एग्रीकल्चर जो कर रहे हो काफी पुराने तरीकों से कर रहे हो, काफी ट्रेडिशनल मेथड्स के थ्रू कर रहे हो, ठीक है। प्रोडक्टिविटी काफी काफी कम है, आप बना कुछ पा नहीं रहे हो ढंग से, प्रोडक्टिविटी ना के बराबर बहुत कम है, और भैया आपका ट्रेडिशनल मेथड और इन सब चीजों से आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे। आपको अपग्रेडेशन करना पड़ेगा, टेक्नोलॉजी को लाना पड़ेगा, ठीक है, टेक्नोलॉजी को लाना पड़ेगा गेम में, ठीक है। ऐसी कई सारी चीजों को आपको बीच में करना पड़ेगा। आपके सीड्स का हाई यील्ड, आपके ऐसे सीड्स होने चाहिए, ठीक है, आ, ऐसे यील्ड वाले सीड्स होने चाहिए जो कि आपको प्रोडक्शन ज्यादा करे, थोड़ी एडवांस टेक्निक्स, थोड़ी सी एडवांस चीजें, हर चीजों को एक बैलेंस तरीके में डेवलप करना, एग्री एग्रीकल्चर करना, वो सब चीजों को काफी ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। इन सब चीजों की यहाँ पे काफी बात करी गई। क्लियर है? चलो जी, और मैं आपको बता दूं बेटा, डिप्रिशिएटेड इकोनॉमी और एम्प्यूटेड इकोनॉमी मतलब क्या, कि किसी के एस, मतलब ऐसे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए जो एसेट की वैल्यू डिक्रीज होती है और over a period of time, उसे हम कहते हैं डेप्रिशिएटेड इकोनॉमी या डिप्लीटेड इकोनॉमी की मतलब ओवर द टाइम उसकी वैल्यू कम होती जा रही है, उसे हम डेप्रिशिएटेड इकोनॉमी कहते हैं। जैसे मशीनरी जो भी यूज करोगे तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है ना, सिमिलरली that. Amputated economy का मतलब है बेटा, आप बोलते हो ना एम्प्यूटेट कर दिया मतलब काट दिया बीच में से, है ना, काट दिया बीच में से। बेटा ब्रिटिशर्स ने क्या किया, ब्रिटिशर्स ने ये तो किया, एक अखंड भारत को कई सारे टुकड़ों में अलग कर दिया, जैसे कि पाकिस्तान, पाकिस्तान, भारत मतलब इंडिया अलग, इंडिया अलग है, पाकिस्तान अलग है, बांग्लादेश अलग है, बांग्लादेश अलग है, भूटान और ना जाने क्या क्या, भूटान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया अलग अलग टुकड़ों में बांट दिया। अब सब इंडिविजुअल इकोनॉमी हो गई। बांग्लादेश की इकोनॉमी अलग है, पाकिस्तान की इकोनॉमी अलग है, इंडिया की इकोनॉमी अलग है, और सब और सब लोग अलग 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 है। बांग्लादेश अलग, इंडिया अलग, पाकिस्तान अलग, सारे लोग अलग अलग, सारे लोग अलग अलग। इसे हम एम्प्यूटेड इकोनॉमी कहते हैं। एम्प्यूटेड इकोनॉमी का मतलब है कि सबके टुकड़े हो जाना और सबके टुकड़े होने की वजह से सब अपनी अपनी तरीके से देश को चलाना। तो ये भी करने के पीछे किसका काम था? हमारे ब्रिटिशर्स का काम था। डिवाइड एंड रूल, अलग कर दो, हमसे हम ही को लड़ा दो, और हमसे हम ही को लड़ाकर उनको तो बैठकर पॉपकॉर्न खाने थे। मतलब ऑब्वियस सी बात है कि जब तीसरा आदमी लड़ाता है कि दो लोगों को, तो वो तो मजे करता है ना, उसको तो फायदा है। जो स्ट्रांग होगा, जो जिससे फायदा होगा। बेटा पहली बात तो जो थर्ड आदमी दिख रहा होता है ना, वो ये बोलता है तेरे साथ बहुत गलत हुआ और तेरे साथ भी बहुत गलत हुआ, मैं तेरे साथ हूं, मैं तेरे साथ हूं। अरे हो किसके साथ? आप तो भैया डबल बात कर रहे हो, है ना। तो इन सब चीजों के थ्रू भी आपको काफी ज्यादा आपके लिए नुकसान करवाया गया अपने फायदे के लिए, और ये सब चीजें देखने को मिली हमें इस चैप्टर के अंदर। बेटा ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है एक्सप्लेनेशन पार्ट, और ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए, सानिध्य सर की वीडियोस देखने के लिए आप Magnet Brains चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पे CBSE English medium, spoken English, CUET, NTSE, olympiad, CBSE Hindi medium के लिए अलग चैनल भी है, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। UP board, Bihar board, MP board, CBSE board, कोई से भी बोर्ड से हो, डजेंट मैटर, आप बिल्कुल जाकर ये वीडियो सारी देख सकते हो Magnet Brains के यूट्यूब चैनल और उसके वेबसाइट पे भी। तो आप वेबसाइट पे जाएं, आपको सारे इंडिया के बेस्ट टीचर की केजी वन से लेकर ट्वेल्थ तक की सारी वीडियोस मिल जाएंगी। आपके सानिध्य सर की आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी Magnet Brains और यूट्यूब चैनल पे, उसके वेबसाइट और उसके यूट्यूब चैनल पे। और ये सब कुछ होगा बेटा फ्री, एकदम निःशुल्क, एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। आईपैड हो, मोबाइल फोन हो या ही कोई लैपटॉप हो, इंटरनेट है और इनमें से कोई डिवाइस है, आराम से आप वीडियोस देख सकते हो without any fees, without any subscription, without any money. हर चीज फ्री होगी, निःशुल्क होगी, कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। आप बस बेहतर तरीके से पढ़िए, यही हमारा मोटिव है। आप चाहें तो E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। अगर आप चाहते हैं 95 प्लस परसेंट लाना या फिर 100 में से 100 नंबर लाना, तो बेटा ये नोट्स को अवेल करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारे द्वारा ये नोट्स बनाए जाते हैं और हमारे द्वारा अगर ये नोट्स बनाए जा रहे हैं तो बेटा आप बिल्कुल ये बोल सकते हैं कि जब हम जैसे आंसर प्रेजेंट करते हैं और वही देखकर आप वैसा ही लिख के आते हो तो ऑब्वियसली आपके मार्क्स कटने के चांसेस कम से कम हो जाते हैं। और पहले भी बच्चों के आए थे इतने नंबर, सौ में से सौ इस बार भी आए थे, आगे भी आएँगे, आप ही लोग लेके आओगे। इसी लिस्ट में अपने को आना है, ये बात याद रखना, ठीक है? तो ऑल द वेरी बेस्ट आप सब लोगों को एग्ज़ाम पास भी आ रहे हैं। Wish you all the very best. और ऐसे नोट्स और इन सबको अवेल करने के लिए आप जो है बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इस लिंक को प्रेस करके भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो हमें दूसरे दूसरे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, जो कि है YouTube, Facebook, Instagram, Twitter and Telegram पर भी। I hope you guys like the video. Thank you so much.